Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 19। ध्यान दीजिएगा, a cylindrical vessel without lid has to be tin coated on its both sides. तो एक cylindrical vessel है जिसका लीड जो है नहीं है, ये ओपन है, ठीक है, विदाउट लीड है, और इसको क्या करना है, टिन कोटिंग करनी है, टिन की कोटिंग करनी है, मतलब पेंट करना है एक टिन से, ठीक है। अब if the radius of the base is 70 centimetre, इसके Base का जो Radius है मतलब ये वो दे दिया है 70 सेंटीमीटर, ठीक है, and height is 1.4 metre. Height जो है 1.4 मीटर, मतलब कि 1.4 मीटर दिया हुआ है height, तो 1.4 मीटर मतलब कि इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो मिलेगा आपको 140 सेंटीमीटर, ठीक है, height दे दिया। करे calculate the cost of cost of tin coating at the rate of rupees 3.50 पर 1000 centimetre square, means 1000 centimetre square area का टिन कोटिंग करने पर 3.50 रुपीज लग रहा है। तो बताइए कि टोटल कॉस्ट कितना हुआ। तो टोटल कॉस्ट निकालने के लिए हमको निकालना पड़ेगा पहले इसकी एरिया जिसको हम टिन कोटिंग कर रहे हैं। तो टिन कोटिंग बताइए कितना एरिया कर रहे हैं हम। यहाँ पर पहले हम सेट कर देते हैं उस एरिया को। देखिए यहाँ पर ये जो Base है नीचे वाला वो ओपन नहीं है, मतलब Base को हम टिन कोटिंग करेंगे तो यहाँ पर कर लिए टिन कोटिंग, ठीक है, ओके राइट। तो टिन कोटिंग हमने Base पे कर लिया। उसके बाद जो curved surface area है उस पर भी कर लिया टिन कोटिंग। जो लीड ओपन है, यदि लीड नहीं है तो वहां पे तो कोटिंग करेंगे नहीं, मतलब केवल अब इसका जो लीड है ना, लीड वाली जो एरिया होगी ऊपर वाली, केवल यही छूट जाएगा, उसी का बस टिन कोटिंग नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो है पूरा ये हम टिन कोटिंग कर सकते हैं, ठीक है। एक बार ध्यान रखना है, इसमें बोला क्या है, ऑन इट्स बोथ साइड्स, मतलब कि टिन कोटिंग करनी है, टिन कोट करना है लेकिन दोनों साइड में करना है, मतलब कि इसके बाहर से भी और अंदर से भी। इसका मतलब कि जो भी एरिया निकलेगा, मीन्स एरिया कौन सा एरिया है जो टिन कोटिंग किया जा रहा है, ध्यान समझिए, जो इसका Base है उसको किया जा रहा है। तो Base को किया जा रहा है जब, तो Base का अंदर वाले को भी करेंगे और बाहर वाले को भी करेंगे, ठीक है। मतलब इसकी जो एरिया निकालेंगे तो पाई आर स्क्वायर होगी, लेकिन हम उसका दोगुना कर देंगे टू पाई आर स्क्वायर, क्योंकि अंदर का भी हम कर रहे हैं टिन कोटिंग और बाहर का भी कर रहे हैं। उसके बाद इसका जो curved surface area है उस पर भी होगा टिन कोटिंग, और जो curved surface area है टू पाई आर एच होती है, लेकिन आपको अंदर का भी करना है बाहर का भी करना है, ठीक है। तो इसका जो होगा एरिया हो जाएगा फोर पाई आर एच। मतलब कि जो टिन कोटिंग जिसको करनी है जिस एरिया को, उसके एरिया को निकाल लेते हैं पहले हम। सॉल्यूशन, अमाउंट ऑफ, अमाउंट नहीं लिखते हैं, ऐसे सिंपली एरिया लिखते हैं। ओके, तो area of, area of the cylinder, cylinder to be tin coated, to be tin coated. तो सिलेंडर का वह है एरिया जिसको हम टिन से कोट कर रहे हैं, टिन टिन की कोटिंग कर रहे हैं, उसकी एरिया बस हम निकालेंगे। तो इसका एरिया क्या होगा, हमें क्या करना पड़ेगा कि जो टू पाई आर एच है उसका दोगुना करना पड़ेगा, मतलब curved surface area का दोगुना, मीन्स हम यहाँ लिख सकते हैं कि two times of curved surface area. मैं यहाँ लिख रहा हूँ curved surface area, सिंपल छोटा फॉर्म है इसका, ठीक है, सी एस ए, आप इसको फुल फॉर्म लिखेगा, curved surface area का दोगुना कर देंगे प्लस जो एरिया ऑफ द Base है उसका भी दोगुना कर देंगे into area of bottom base, ठीक है। जो बॉटम Base है केवल उसका ही एरिया का दोगुना किया जाएगा, क्योंकि ऊपर का जो लीड है ना वो नहीं है, तो केवल इतना ही एरिया रिक्वायर्ड होगी। मीन्स हो जाएगा two times curved surface area कितना होता है, two pi R H plus two times area of the base क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर। सॉल्व कर लीजिए, मिलेगा आपको four pi R H plus यहाँ मिल जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. इन दोनों में से मैक्सिमम कॉमन क्या ले सकते हैं, कॉमन लेंगे टू पाई कॉमन हो जाएगा और आर भी कॉमन हो जाएगा, टू पाई आर. यहाँ बचेगा टू और एच बचेगा प्लस यहाँ टू पाई आर कॉमन लेंगे तो केवल आर बचेगा। अब यहाँ सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर जो है मिल जाएगा टू इंटू पाई की वैल्यू है आपका twenty two by seven into R की वैल्यू जो है Radius यहाँ दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर सेवेंटी सेंटीमीटर Radius है, ये सेवेंटी सेंटीमीटर यहाँ यूज कर लेंगे seventy centimetre in bracket two times height कितना है वन फोर्टी सेंटीमीटर। आप हमेशा सेंटीमीटर में यूज करेंगे तो वन पॉइंट फोर मीटर मत यूज करिएगा, आप वन फोर्टी सेंटीमीटर कन्वर्ट करके यूज करिएगा, तो इतना हो जाएगा। प्लस आर कितना है सेवेंटी। अब सॉल्व करते हैं, देखिए सेवन हो जाए सेवन और ये कट जाएगा, सेवन हो जाए सेवन जीरो। अब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, देखिए टू से करेंगे ट्वेंटी टू में तो मिलेगा फोर्टी फोर और ये जीरो होगा तो फोर फोर्टी हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई, अब ब्रैकेट के अंदर अगर सॉल्व करते हैं देखिए टू इंटू वन फोर्टी करेंगे तो टू टू एट्टी हो जाएगा और टू एट्टी में ये सेवेंटी ऐड कर देंगे तो मिलेगा आपको कितना, ट्वेंटी एट में सेवन ऐड कर दीजिए तो आ जाएगा थर्टी फाइव।
मीन्स थ्री फाइव ज़ीरो। हमें मल्टीप्लाई करना है, मतलब फाइनली हमें मल्टीप्लाई करना है केवल इतना से, means four forty into four forty into three fifty. तो हम क्या करेंगे, केवल फोर्टी फोर मल्टीप्लाई कर लेते हैं थर्टी फाइव से। यहाँ निकलेगा फाइव फोर ट्वेंटी का zero, two carry over, five four twenty, four three twelve, twelve and twenty thirty two, thirty two and two thirty four, thirty four का four, three carry over and four three twelve, twelve and three fifteen, मिलेगा वन फिफ्टी फोर जीरो, मतलब कि वन फाइव फोर जीरो। और ये जो इसके दो जीरोज हैं वो भी लिख देंगे, ठीक है। तो इतना आ जाएगा क्या, centimetre cube, sorry centimetre square. ये जो है एरिया निकाले हैं, तो जो एरिया हमें tin-coating करनी है उसकी एरिया इतनी है, ठीक है। अब जो रेट दिया हुआ है ना उसके हिसाब से हम कॉस्ट निकालेंगे। तो दिया हुआ है सिंस, दिया हुआ है कि cost of, cost of one thousand centimetre square of area, तो कॉस्ट ऑफ कोटिंग यहाँ पर लिख लेते हैं, कोटिंग नहीं लिखा हमने, कोटिंग में लिख लीजिए cost of tin-coating, tin coating one thousand centimetre square of area is equal to आपका है रुपीज़ है three point five zero rupees, okay. तो यहाँ से हम निकालेंगे पहले वन सेंटीमीटर स्क्वायर की कितना होगा, तो it implies cost of tin coating one centimetre square of area equal to हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव जीरो में डिवाइड करना पड़ेगा वन थाउजेंड से, इतना रुपीज हो जाएगा, है कि नहीं। देखिए one thousand centimetre square area का जो कॉस्ट है वो है थ्री पॉइंट फाइव जीरो, तो यूनिटरी मेथड लगाइए और वन थाउजेंड से बोथ साइड्स में डिवाइड कर देंगे तो वन सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा three point five zero upon one thousand rupees, okay. अब आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है कि ये इतना सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया का मतलब ये जो जि, जिसको tin-coating करनी है उतना एरिया का कितना प्राइस होगा, कितना कॉस्ट होगा। तो इट इम्प्लाइज, अब यहाँ पे निकाल सकते हैं कि कॉस्ट ऑफ, इसको मैं लिख लेता हूँ एक बार और, cost of tin coating, tin coating कितना, one five four triple zero centimetre square of area. इतना को करने के लिए कोटिंग क्या करना पड़ेगा, देखिए वन सेंटीमीटर स्क्वायर का कॉस्ट है इतना रुपीज, इतना रुपीज, तो वन यहाँ पर Fifteen lakh four thousand centimetre square of area का जो कॉस्ट होगा वो मल्टीप्लाई करने के निकलेगा यहाँ पर। तो मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पर one five four one two three multiplied by three point five zero upon one thousand. देखिए वन थाउजेंड से ये वन थाउजेंड कैंसिल आउट हो जाएगा और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए यहाँ पर वन फाइव, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे हम वन फिफ्टी फोर में थ्री पॉइंट फाइव से, देखिए जीरो को हटा सकते हैं आप, ठीक है, thirty three, three point five ले सकते हैं केवल। तो वन फिफ्टी फोर में आप मल्टीप्लाई कर लीजिए थ्री पॉइंट फाइव से, तो क्या आएगा, देखिए मल्टीप्लाई करते हैं फाइव फोर या ट्वेंटी का zero, two carry over, five five या twenty five and two, twenty seven का seven, two carry over, five one या फाइव एंड टू सेवन, थ्री से करिए थ्री फोर या थ्री फोर या ट्वेल्व का two, one carry over and three five या फिफ्टीन एंड वन सिक्सटीन का six, one carry over, three one या थ्री और वन फोर, मतलब आ जाएगा जीरो और ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन का थ्री और ये हो जाएगा फाइव, इतना आ जाएगा। तो यहाँ पर लिख देंगे, देखिए यहाँ इतना होगा लेकिन डेसिमल यहाँ पर लगा हुआ है एक प्लेस पर, तो यहाँ डेसिमल लगाना पड़ेगा आपको, मीन्स हो जाएगा five hundred thirty nine, five hundred thirty nine क्या हो जाएगा rupees. This is the cost, total cost of coating this, this cylindrical vessel without lid. Okay, मतलब कि जितना एरिया है। तो आपको यहाँ ध्यान देना पड़ेगा कि मैंने यहाँ पर क्या किया है, ये और ये करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप रिक्वायर्ड एरिया का कोटिंग करके जो है करेक्ट प्राइस निकाल सकते हैं, total cost. Thank you so much for watching, bye.